और क्वेश्चन का स्टेटमेंट है volume of two spheres are in the ratio sixty four ratio twenty seven. दो स्फेयर के वॉल्यूम का रेशो है sixty four ratio twenty seven. Then find the ratio of their surface area. तो उनके सरफेस एरिया का रेशो क्या होगा? ठीक है, अब देखो सबसे पहले आपको गिवन है V one ratio V two is equal to sixty four ratio twenty seven, मतलब दो वॉल्यूम का रेशो। तो इसको आप ऐसे फ्रैक्शन में लिख सकते हो, वी वन अपॉन में V two is equal to sixty four upon में ट्वेंटी सेवन। ठीक है, अब volume of sphere, volume of sphere का फॉर्मूला होता है four by three pi r cube where r is radius. ये होता है वॉल्यूम ऑफ स्फेयर का, तो वो यहाँ पे अप्लाई करेंगे। पहले वॉल्यूम के लिए हो जाएगा four by three pi r one cube, दूसरे वॉल्यूम के लिए हो जाएगा four by three pi r two cube equal to sixty four upon में twenty seven. Four by three pi से four by three pi cancel out, ये आ गया आर वन अपॉन में आर टू की होल पावर थ्री। ठीक है, अब सिक्सटी फोर अपॉन में ट्वेंटी सेवन को आप फोर अपॉन में थ्री का होल क्यूब लिख सकते हो, क्यूब रूट से क्यूब से क्यूब हट गया, तो यहाँ पे आर वन अपॉन में आर टू कितना आ जाएगा, फोर अपॉन में थ्री। ठीक है, फिर अब आपसे पूछा क्या है, आपसे पूछा है find the ratio of their surface area. ठीक है, तो रेशो ऑफ सरफेस एरियाज हो जाएगा ए वन अपॉन में ए टू। ठीक है, अब सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, सरफेस एरिया ऑफ स्फेयर्स ये होता है four pi r square, surface area of sphere. तो यहाँ पे आ जाएगा four pi r one square upon में फोर पाई आर टू का स्क्वायर। फोर पाई से फोर पाई कैंसिल आउट, तो ए वन अपॉन में A two is equal to आ गया आर वन स्क्वायर अपॉन में आर टू स्क्वायर। इसको आप आर वन अपॉन में आर टू का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। ठीक है, अब आर वन अपॉन में आर टू की वैल्यू कितनी आई है, फोर बाई थ्री, तो यहाँ पे फोर बाई थ्री का होल स्क्वायर। ठीक है, तो आ गया सिक्सटीन अपॉन में नाइन, ए वन अपॉन में टू। ठीक है, तो A one ratio A two is equal to आ गया सिक्सटीन रेशो नाइन। तो ये हमारा आंसर हो गया, ratio of area is sixteen ratio nine. ठीक है।